हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल R D CLASSES में। आशा करता हूं कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे। और आज की इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं कि प्रतिशत कैसे निकाले जाते हैं और प्रतिशत के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को ये समझेंगे हम लोग। प्रतिशत से कितने सवाल बनते हैं वो सारी चीज़ों को इस वीडियो के माध्यम से हम लोग आज जानेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि प्रतिशत से कितने तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। तो पहले तरीके का तो क्वेश्चन ये होता है कि कोई संख्या दी गई है उसका हमको percent बताना होता होगा कि जैसे 1250 दिया है उसका 40% क्या होगा। दूसरे तरीके का ये क्वेश्चन है कि कोई percent में संख्या है, प्रतिशत में है और फिर उसका प्रतिशत निकालना है, जैसे 12% का 20% कितना होगा। तीसरे तरह का जो है हमारा 1/2 को प्रतिशत में बदलना है, मतलब भिन्न को प्रतिशत में बदलना है। चौथे तरह का क्वेश्चन है हमारा कि अगर एक संख्या दिया है और दूसरी संख्या के लिए पूछेगा कि वो उसका कितना प्रतिशत होगी, जैसे 800 का कितना प्रतिशत 320 होगा। पांचवें तरह का क्वेश्चन है कि कोई संख्या दशमलव में दी गई है और उसको हमको प्रतिशत में बदलना है, जैसे जीरो दशमलव जीरो दो को प्रतिशत में बदलिए। और छठे तरह का जो क्वेश्चन होगा हमारा वो क्या होगा कि 25% यानी कि को भिन्न में लिखना है, यानी कि percent को भिन्न में बदलना है। तो ये कुल जो है मुख्य रूप से छह तरीके के क्वेश्चन प्रतिशत से बनते हैं। आज की इस वीडियो हम लोग इन्हीं क्वेश्चन को हल करेंगे। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, जिससे इस तरह की जितनी भी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ ही में इस वीडियो को आप अपने मित्रों को भी शेयर करें, जिससे प्रतिशत को ज़्यादा से ज़्यादा लोग सीख सकें। तो चलिए इन चीज़ों को हल करने से पहले थोड़ा सा हम लोग इसके बेसिक चीज़ को देखते हैं। और वो क्या है हमारा कि सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि प्रतिशत जो है ना क्या होता है, प्रतिशत क्या चीज़ है। तो प्रतिशत में आप देख पा रहे होंगे कि इसके नाम में जैसा कि लिखा गया है, तो सबसे पहले तो हम लोग यही जान लेते हैं कि प्रतिशत क्या होता है। तो जैसा कि देखिए इसका नाम है प्रतिशत में, इसके नाम के दो भाग हैं, प्रति और शत। तो प्रति मतलब क्या होता है? प्रति मतलब हो गया कि प्रत्येक, प्रति मतलब हम लिख सकते हैं प्रत्येक, और शत, शत का मतलब होता है कि सौवां भाग, किसी भी चीज़ का सौवें भाग को हम लोग कहते हैं शत। तो इसका मतलब क्या होगा कि प्रतिशत का मतलब होगा कि प्रत्येक का सौवां भाग। जैसे अगर हमको बताना है कि एक प्रतिशत लिखना है, ठीक है, एक प्रतिशत, तो इसका मतलब क्या होगा कि एक का सौवां भाग, एक का सौवां भाग। तो एक का सौवां भाग बच्चों क्या होगा, एक बटे सौ हो जाएगा।
एक का सौवां भाग माने क्या होगा कि एक बटे सौ। ऐसे ही अगर हमको दो प्रतिशत बताना है तो इसका क्या मतलब होगा कि दो का सौवां भाग, तो इसे क्या लिखेंगे हम लोग, दो बटे में सौ लिखेंगे। फिर ऐसे अगर हमको तीन का प्रतिशत बताना है तो ये क्या हो जाएगा, तीन का सौवां भाग, तीन का सौवां भाग, तो ये क्या हो जाएगा, तीन बटे में सौ हो जाएगा। अब इसके बाद हमको बताना है कि चार का प्रतिशत, तो इसे आप लोग कमेंट में एक बार जरूर बताइए कि चार प्रतिशत क्या होगा, ठीक है ना, चार का प्रतिशत क्या हो सकता है। अगर ऐसे ही बच्चों हमको बताना है सौ का प्रतिशत, सौ का प्रतिशत अगर हमको बताना है तो सौ का प्रतिशत क्या होगा, तो सौ का सौवां भाग होगा। जैसे एक का प्रतिशत एक बटे सौ है, दो का प्रतिशत दो बटे सौ है, वैसे ही सौ का जो प्रतिशत होगा वो क्या हो जाएगा, सौ बटे सौ हो जाएगा। यानी कि सौ प्रतिशत को हम क्या लिखेंगे, सौ बटे सौ, और ये कट के क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, इसे याद रखना, इसे आप हमेशा याद रखिएगा कि ये सवाल में इसका बहुत ही यूज होगा कि सौ प्रतिशत को हम लोग एक लिखते हैं, ठीक है ना। सौ प्रतिशत बराबर क्या होता है, एक होता है, सौ प्रतिशत बराबर एक होता है। या एक, एक ऐसे कह लें कि किसी संख्या का एक भाग या पूरा भाग हमेशा क्या होता है, सौ प्रतिशत। इससे ये पता चलता है कि कोई भी संख्या जो होती है वो खुद में सौ प्रतिशत होती है। एक माने हो गया एक भाग, तो एक भाग माने हो गया पूरा भाग, ठीक है। तो कोई भी संख्या होगी वो हमेशा खुद में क्या होगी, सौ प्रतिशत होगी, ठीक है ना। तो सौ प्रतिशत किसी भी संख्या का जो सौ प्रतिशत होगा वो हमेशा क्या होगा, एक होगा, ठीक। अब हम लोग बढ़ेंगे अपने क्वेश्चन की तरफ।
तो ये हमारे क्वेश्चन का पहला टाइप है कि 1250 का 40 प्रतिशत क्या होगा। तो चलिए इसे हम लोग हल करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिख देंगे 1250, ठीक। इसके बाद हम क्या करेंगे कि ये जो का है ना उसे हम लोग गुणा में बदल देते हैं, तो गुणा लगा देते हैं। उसके बाद नंबर आता है 40 प्रतिशत का। तो मैंने बताया था कि आपको एक प्रतिशत यानी कि एक का सौवां भाग लिखते हैं एक बटे सौ। तो अगर 40 प्रतिशत है तो ये 40 का सौवां भाग हो जाएगा और इसे हम क्या लिखेंगे, 40 बटे सौ लिखेंगे। तो इसका मतलब है कि इस 40 प्रतिशत को हम क्या लिखेंगे, 40 बटे में क्या लिख देंगे, 100 लिख देंगे। अब ये दो जीरो जो है हमारे ऊपर वाले नीचे वाले से कैंसिल हो जाएंगे। हमारे पास क्या बचेगा, 125 और गुणे में 4 बचेगा। इन दोनों का हम कर देंगे आपस में गुणा, तो ये चार पचे बीस, चार दूनी आठ दो दस, चार एकम चार और एक पाँच, यानी कि पाँच सौ जो है आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब एक और इस तरह का हम लोग क्वेश्चन हल करते हैं। तो पहले टाइप में ये हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि 14.4 का 25 प्रतिशत क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा दशमलव में दे दिया है, एकदम आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस आप हमारे साथ बने रहिए और वीडियो को एकदम ध्यान से देखते रहिए। तो ये देखिए 14.4 को हम लोग ऐसे ही लिख देंगे, 14.4 हो गया, ठीक।
इस का को हम लोग गुणा में बदल लेते हैं। फिर ये 25 प्रतिशत है तो मैंने आपको बताया था कि 25 प्रतिशत का क्या मतलब होगा कि 25 का सौवां भाग, और ये क्या हो जाएगा कि 25 बटे में 100 हो जाएगा। तो इस 25 प्रतिशत के स्थान पे हम क्या लिखेंगे, 25 और बटे में क्या लिख देंगे, 100 लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये जो दशमलव है ना, इस दशमलव को हम लोग हटा देते हैं। जब इस दशमलव को हटाएंगे हम लोग, ये जो दशमलव इसको हटाएंगे हम लोग, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, 144 हो जाएगा, ठीक। और फिर गुणे में हमारा 25 हो जाएगा, और ये बटे में एक हज़ार, सॉरी ये बटे में 100 तो है ही यहाँ पे। जब हमने इस दशमलव को हटाया है तो दशमलव के पीछे हम देखते हैं कि कितने अंक हैं, तो दशमलव के पीछे हमारा एक अंक है। तो इस नीचे वाले साइड में हम लोग एक जीरो बढ़ा लेंगे, ऐसा आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा होगा। अगर दशमलव के पीछे एक अंक है तो एक जीरो बढ़ाएंगे, अगर इधर दो अंक होता तो दो जीरो बढ़ाते हैं, अगर इधर तीन अंक होता तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे तीन जीरो बढ़ाते हैं। तो अभी हमारा एक अंक था, दशमलव को हमने हटा दिया और नीचे एक जीरो बढ़ा दिया। अब इसके बाद हम क्या करते हैं कि इन दोनों को काट देते हैं। ये पच्चीस से कटेगा, पच्चीस से कहीं पच्चीस होगा, और इसको पच्चीस से काटेंगे हम लोग तो ये चालीस हो जाएगा। तो अब हमारे पास बचा क्या, एक सौ चौवालीस और गुणे में एक और बटे में क्या हो जाएगा हमारा, चालीस हो जाएगा। एक सौ चौवालीस का जब आप एक से गुणा करेंगे तो एक सौ चौवालीस ही होगा। अब इस एक सौ चौवालीस में हम लोग चालीस से भाग कर देते हैं तो हमारा आंसर यहाँ से निकल के आ जाएगा। तो ये हमारा भाग जो है तीन बार में जाएगा, चालीस तिया हो जाएगा एक सौ बीस। फिर इसको हम लोग घटा लेते हैं और फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे दशमलव बढ़ाएंगे और यहाँ पे जीरो बढ़ाएंगे और चालीस छक्के क्या हो जाएगा, दो सौ चालीस हो जाएगा। यानी कितना हो गया हमारा, तीन दशमलव छः इसका जो है आपका आंसर हो जाएगा। तो आशा करते हैं कि ये चीज़, ये चीज़ जो है आपको समझ में आ गई होगी। तो अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है तो ये आपके लिए एक क्वेश्चन का होमवर्क है, जिसे आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर एक बार ज़रूर दीजिएगा कि चार सौ का बीस प्रतिशत क्या होगा, ठीक है ना, चार सौ का बीस प्रतिशत क्या होगा, इसे आप लोग एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब देखिए बच्चों, ये हमारा प्रतिशत का टाइप टू है और ये क्या दिया है कि प्रतिशत का प्रतिशत निकालना है कि बारह प्रतिशत का बीस प्रतिशत कितना होगा। तो चलिए, आपको एकदम घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस आप हमारे साथ बने रहिए, एकदम आसान भाषा में हम लोग इसे समझेंगे। अब ये क्या दिया है बच्चों, बारह प्रतिशत दिया है। तो अभी मैंने आपको बताया है कि बारह प्रतिशत यानी कि हम इसे क्या लिखते हैं, बारह का सौवां भाग बारह बटे में सौ लिखेंगे, और बीस प्रतिशत यानी इसे हम क्या लिखेंगे, बीस का सौवां भाग यानी कि बीस बटा में सौ हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या दिया, बारह प्रतिशत यानी हम इसके जगह पे लिख सकते हैं बारह और बटा में सौ, फिर उसके बाद हमारा क्या है, का का चिन्ह और का के चिन्ह को हम बताएं गुणा के रूप में लिखते हैं। फिर 20 प्रतिशत है और 20 प्रतिशत को हम लोग क्या लिखेंगे कि 20 बटा में 100 लिख देंगे, ठीक। अब इसके बाद हम क्या कर देंगे कि ये एक जीरो से एक जीरो में हमारा कैंसिल हो जाएगा, बाकी का हम गुणा कर लेते हैं। तो ये बारह दूनी क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, और ये सौ का दस में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, एक हज़ार हो जाएगा, ठीक है। अब इसे हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे नीचे तीन जीरो है ना, तीन जीरो है, तो अभी मैंने जैसे पीछे के क्वेश्चन में बताया कि ऊपर से जब दशमलव हटाते हैं तो नीचे जीरो बढ़ाते हैं, ठीक है। तो अब हम अगर नीचे से जीरो को हटाते हैं तो ऊपर दशमलव लगाते हैं, तो तीन अंक से हम लोग क्या कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे तीन जीरो है, तीन जीरो जब हम नीचे से हटाएंगे तो ऊपर तीन अंक पे जीरो, तीन अंक पे दशमलव लगाएंगे, तो दो अंक तो हमारे पास है चौबीस, ये दो अंक है, तो पीछे से हम गिनते एक अंक हो गया, दो अंक हो गया। अब तीसरे अंक के लिए एक जीरो बढ़ा लेंगे यहाँ पे और यहाँ पे हम लोग दशमलव लगा देंगे, तो ये हमारा आंसर हो गया जीरो दशमलव जीरो दो चार जो है इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो एक क्वेश्चन और हम लोग इस तरह का करते हैं। ये इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है कि 40 प्रतिशत का 200 प्रतिशत कितना होगा। तो फिर ये हमारा क्या हो जाएगा कि 40 प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, 40 बटा में 100 लिख सकते हैं, और फिर ऐसे ही 200 प्रतिशत को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 200 बटा में 100 लिख सकते हैं, ठीक है। इसको आप लिख सकते हैं बड़े आराम से। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि ये जो 40 प्रतिशत है इसके लिए लिखेंगे 40 और बटे में 100, इसके बाद का है तो का के जगह पे हम लोग गुणे का चिन्ह लगा देंगे। फिर 200 प्रतिशत है इसे क्या लिखेंगे हम लोग 200 और फिर बटे में क्या लिख देंगे, 100 लिख देंगे। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा जीरो, ये जीरो कट जाएगा, फिर ये जीरो यहाँ से कट जाएगा, एक जीरो यहाँ से कट जाएगा, हमारे पास क्या बचेगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, आठ और बटे में क्या हो गया, दस हो गया, ठीक। तो अभी मैंने आपको बताया है कि इसे क्या लिखेंगे हम लोग, एक अंक मतलब नीचे से एक जीरो जब हटाते हैं तो ऊपर एक अंक पे दशमलव लगाते हैं और ऊपर क्या है आठ, और आठ के पहले हम लोग दशमलव लगा देंगे जीरो दशमलव आठ। ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। या इसको एक भिन्न के रूप में भी मतलब लिख के रख सकते हैं। जैसे अगर हमारे पास आठ बटे दस इसका आंसर आता है तो इसे हम लोग इस रूप में भी लिख सकते हैं। इसको हम लोग सरल करके एकदम छोटा कर देंगे तो ये जो देखिए ये चार से कटेगा और ये दो से कटेगा तो दो चौके आठ हो जाएगा और फिर ये दो पचे दस हो जाएगा, यानी कि चार बटे में क्या हो जाएगा पाँच। ये इसको हम लोग इस रूप में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये चीज़ आपको समझ में आएगी। अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आया है तो ये आपके लिए एक होमवर्क है, इसे आप लोग, इसका आंसर आप लोग कमेंट में हमको जरूर बताइएगा कि 80 प्रतिशत का 100 प्रतिशत जो है 100 प्रतिशत कितना होगा, ठीक है ना। 80 प्रतिशत का 100 प्रतिशत कितना होगा, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग एक बार कमेंट में ज़रूर दीजिएगा।
अब इसके बाद ये हमारे प्रतिशत का तीसरा टाइप है कि एक बटे दो को प्रतिशत में बदलें, यानी कि हमारे पास ये भिन्न में दिया है और इस भिन्न को प्रतिशत में बदलना है। तो चलिए, अभी मैंने आपको बताया है कि एक जो होना है तो एक को हम क्या लिखते हैं, सौ प्रतिशत लिखते हैं। एक बराबर क्या होता है, सौ प्रतिशत होता है। तो इसे हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, एक को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक गुणे सौ प्रतिशत लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं? क्योंकि अगर हम एक का सौ में गुणा करेंगे तो फिर वो क्या बनेगा, सौ प्रतिशत तभी बनेगा। यानी कि कोई भी संख्या खुद में सौ प्रतिशत होती है। तो अगर हमारे पास एक बटे दो है और इसको हमको क्या करना है, प्रतिशत में बदलना है, तो इसे हम लोग बड़े आसानी से लिख सकते हैं एक बटे दो और गुणे में क्या लिख सकते हैं, सौ प्रतिशत लिख सकते हैं। जैसे हमने एक जो होता है सौ प्रतिशत को एक लिखते हैं, तो इस एक को हम ऐसे लिख सकते हैं ना, एक गुणे सौ प्रतिशत, क्योंकि एक में फिर जब हम सौ से गुणा करेंगे तो फिर वो सौ ही प्राप्त होगा, ठीक है ना, यही चीज़ यहाँ से मिल जाएगी हमको। तो वैसे ही अगर हम इस एक बटे दो में सौ प्रतिशत इस तरह से लिख सकते हैं, क्योंकि कोई भी संख्या खुद में सौ परसेंट होती है, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा हमारा, ये यहाँ से कट जाएगा, ये क्या हो जाएगा कि पचास हो जाएगा ना, तो ये हमारा पचास प्रतिशत, देखिए ये हमारा बदल गया आपका परसेंटेज में, यानी कि एक बटे दो का जो सौ प्रतिशत होगा वो क्या होगा, पचास प्रतिशत प्रतिशत होगा। इसके बाद हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि एक बटे चार को प्रतिशत में बदलें। ठीक उसी तरह से यहाँ पर भी हम क्या करेंगे कि एक बटे चार में हम लोग गुणा कर देंगे, सौ प्रतिशत से गुणा कर देंगे। तो जब इससे हम लोग गुणा करेंगे तो देखिए ये कटेगा और पच्चीस हो जाएगा। तो ये हमारा क्या होगा, इसका प्रतिशत रूप हो गया एक बटे चार का पच्चीस प्रतिशत जो हो गया एक बटे चार का प्रतिशत रूप हो गया। तो तो आशा करते हैं कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो ये आपके लिए होमवर्क है कि एक बटे पाँच को प्रतिशत में बदलें और इसे, इसका आंसर आप लोग एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बस इस तीन टाइप को ही पढ़ेंगे। इसके बाद ये हमारे जो तीन टाइप हैं, एक, दो और ये तीन, इन तीनों को हम लोग अगली वीडियो में आपके सामने लेकर के आते हैं। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे हमारी जो नई वीडियो हो वो आप तक आसानी से पहुंच सके। वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।